नमस्कार। बंजारा एक ऐसा शब्द है जो उन्मुक्त और स्वतंत्र जीवन का प्रतीक है। इसी शब्द में छिपा है कठिन परिश्रम, त्याग, एक निश्चल और बहादुरी। लेकिन आज ये समाज कहाँ खड़ा है? तो हाजिर हूं मैं भारती सिंह लेकर Newz World India की ये स्पेशल रिपोर्ट। भारत में सदियों से बंजारे खानाबदोश जिंदगी जी रहे हैं, लेकिन आज भी वे समाज के हाशिए पड़ा ऐसा समुदाय है जो आधुनिकता की दौड़ में बहुत पीछे है। एक झलक इन लोगों की जिंदगी में। पारंपरिक रूप से बंजारे काम धंधे और कारोबार की तलाश में एक जगह से दूसरी जगहों पर जाने वाले लोग हैं और वे पूरे देश में फैले हैं, लेकिन उनकी जड़ें राजस्थान से बताई जाती हैं। अलग-अलग जगहों पर उनके नाम भी अलग-अलग हैं, जैसे आंध्र प्रदेश में उन्हें लंबाडा या लंबाडी कहते हैं, जबकि कर्नाटक में लांबनी और राजस्थान में गवार या गवारिया। अतीत में बंजारा लोगों के जरिए बहुत से इलाकों में नमक और दूसरी ज़रूरी चीज़ें पहुंचा करती थीं। उन्हें बढ़िया कारोबारी माना जाता था। बंजारा शब्द वजन यानी व्यापार और जारा यानी यात्रा से बना है। उनकी भाषा गार बोली है, जो बहुत सारी भारतीय बोलियों के शब्दों से बनी है। अलग-अलग इलाकों में गार बोली भी अलग-अलग होती है। बंजारा समुदाय की महिलाएं अपने पहनावे और गहनों के कारण दूर से ही पहचान में आती हैं। वे सिक्कों या फिर स्टील और अन्य धातु से बने गहने पहनती हैं। उनके पास सोने का सिर्फ एक गहना दिखता है, वो है नाक की लौंग। उनके कपड़े भी बहुत रंग बिरंगे होते हैं। आमतौर पर बंजारा महिलाएं अपने कपड़े और गहने खुद ही बनाती हैं। भारत में बंजारों को अलग-अलग जगहों पर अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा या फिर गैर पवित्र जनजाति जैसी श्रेणियों में रखा जाता है। बंजारा समुदाय आज भी समाज में हाशिए पर जिंदगी गुजारने को मजबूर हैं। कुछ विशेषज्ञ मानते हैं कि यूरोप के खानाबदोश रोमा लोग भी भारतीय बंजारों के वंशज हैं। राजस्थान के बिनसूर गांव में रह रहे बंजारा समुदाय के लोगों के बीच बदलाव का एहसास भी होता है। अब समुदाय के कुछ पुरुष एक जगह रहकर काम कर रहे हैं और अपने बच्चों को स्कूल भेज रहे हैं ताकि उनका भविष्य बेहतर हो सके। हालांकि बहुत से बच्चे बीच में ही पढ़ाई छोड़ देते हैं और आखिरकार पशुओं को चराने के काम में लग जाते हैं। कुछ साल पहले बंजारा समुदाय में महिलाओं की माहवारी और साफ सफाई से जुड़े विषयों पर कोई बात नहीं करता था, लेकिन अब बंजारा समुदाय की महिलाओं के लिए कई कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। कुछ गैर सरकारी संस्थान तो उन्हें कंप्यूटर भी सिखा रहे हैं ताकि वे भी इस जमाने से खुद को जोड़ पाएं। लेकिन सरकार की बेरुखी अभी भी इनके दर्द को नज़रअंदाज कर रही है। स्पेशल रिपोर्ट में आज बस इतना ही। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। नमस्कार।